जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं GlobalConflictहिंदी। तो दोस्तों, आप सबको पता ही होगा कि चाइना अगर सबसे अधिक किसी एक हथियार से डरता है तो वो है भारत की brahmos missile. और चाइना का डर इसीलिए भी अधिक है क्योंकि चाइना के पास इस मिसाइल के काउंटर में कोई भी मिसाइल नहीं है, जबकि इस मिसाइल को काउंटर करने के लिए भी चाइना के पास किसी भी तरीके का कोई एयर डिफेंस नहीं है। ऐसे में दोस्तों, चाइना का ये डर एक तरफ जहाँ पे ऑब्वियस है तो वहीं पे चाइना की तरफ से अब बताया जा रहा है कि brahmos मिसाइलों को काउंटर करने के लिए एक नए टैक्टिक्स के तहत काम किया जा रहा है। और ये टैक्टिक्स है चाइनीज नेवी के एयरक्राफ्ट कैरियर के जो फाइटर पायलट है उनके द्वारा brahmos missile को हवा में मार गिराने के लिए अभ्यास। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे चाइना के brahmos को हवा में ही मार गिराने का Plan बनाया जा रहा है, जबकि साथ में ये भी बताऊंगा कि क्या चाइना के पायलट ऐसा कर सकेगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, चाइना के तरफ से साउथ चाइना सी और इंडियन ओशन को डोमिनेट करने के लिए तैयारी किया जा रहा है और इसके लिए चाइना अपने बेड़े के एयरक्राफ्ट कैरियरों को इस्तेमाल करना चाहता है। हाल ही में ही चाइना की तरफ से फुजियान एयरक्राफ्ट कैरियर के सी ट्रायल को शुरू किया गया है, जो चाइना के द्वारा बनाया गया सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर भी और अमेरिका के एयरक्राफ्ट कैरियरों के बाद दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर है। रिपोर्ट के मुताबिक ये चाइना के पहले के दो एयरक्राफ्ट कैरियर के जैसे स्की जंप से लैस नहीं होगा, बल्कि फ्लैट डेक एयरक्राफ्ट कैरियर होगा, जिसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कैटापुल्ट लॉन्चिंग सिस्टमों का इस्तेमाल किया जाना है। और ये भी बताया जा रहा है कि इसके लिए China J fifteen B catapult launching based एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल करेगा। दोस्तों, चाइनीज नेवी के एयरक्राफ्ट कैरियर के पायलटों के द्वारा जहां पे वेस्टर्न एयरक्राफ्ट कैरियरों के पायलटों को मात देने के लिए लगातार अभ्यास करने का बात कहा जा रहा है, तो वहीं पे दोस्तों अब बताया जा रहा है कि नए टैक्टिक्स के अंतर्गत चाइनीज नेवी के पायलट इस बात को लेकर भी अभ्यास कर रहा है कि कैसे दुश्मन के जहाजों के द्वारा दागे गए एंटीशिप मिसाइलों को मार गिराया जा सके। हाल ही में ही इस बात का खुलासा चाइनीज मिलिट्री के एक पूर्व पायलट और पायलटों को ट्रेनिंग देने वाले अधिकारी के तरफ से किया गया है। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि चाइनीज मिलिट्री के इन एयरक्राफ्ट कैरियरों के पायलटों के तरफ से उड़ान भरते हुए कैसे एंटीशिप मिसाइलों को ट्रैक और उसके बाद इन मिसाइलों को न्यूट्रलाइज किया जा सके, उसे लेकर अभ्यास किया जा रहा है, जिसमें चाइना की तरफ से एयर टू एयर मिसाइलों का इस्तेमाल किया जाएगा। और एयर टू एयर मिसाइल के रूप में यह भी दावा किया जा रहा है कि चाइना के द्वारा बनाया हुआ P L fifteen long range के एयर टू एयर मिसाइलों का इस्तेमाल करके चाइना दुश्मन के एंटीशिप मिसाइलों को तबाह करना चाहता है। दोस्तों, इस तरीके के प्रैक्टिस के पीछे दो कारण हैं, जिनमें सबसे पहला तो चाइनीज एयरक्राफ्ट कैरियर तक दुश्मन के एंटीशिप मिसाइलों के थ्रेट आने से पहले इसे हवा में मार गिराना, जबकि दूसरा कारण के रूप में जिस बात को देखा जा रहा है वो है चाइना के एयरक्राफ्ट कैरियरों के पास एयर डिफेंस ना होने के कारण इसे एयरक्राफ्टों के द्वारा अंजाम देना। रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि चाइनीज एयरक्राफ्ट कैरियर के पायलटों के द्वारा कैसे सबसोनिक सी स्क्रीमिंग मतलब समुद्र के सतह से लग के उड़ान भरने वाले मिसाइलों को हवा में ही मार गिराया जा सके, उसका अभ्यास भी किया जा रहा है। और साथ ही साथ सुपरसोनिक मिसाइल मतलब brahmos जैसे मिसाइलों को काउंटर करने के टैक्टिक्स को भी डेवलप किया जा रहा है और एक सिमुलेटेड तरीके से P L fifteen beyond visual range air to air मिसाइलों के कैपेबिलिटी को जांचा जा रहा है और सभी अभ्यास को अंजाम दिया जा रहा है। दोस्तों, चाइना के पूर्व पायलट के तरफ से इन बातों का खुलासा करने के बाद एक बात तो साफ हो चुका है कि चाइना brahmos मिसाइलों को लेकर काफी अधिक डरता है।
और एक तरीके से चाइना का ये भी मानना है कि चाइनीज नेवी के जहाज और एयरक्राफ्ट कैरियरों के अगर इंडियन ओशन के अंदर डोमिनेंस के मध्य में कोई एक बाधा है तो वो है इंडियन नेवी के brahmos missile. दोस्तों, आज से करीबन डेढ़ साल पहले चाइना के ही एक मीडिया हाउस के तरफ से जानकारी दिया गया था कि किस तरीके से भारत के पास चाइना के नेवी के जहाजों को मार गिराने का क्षमता है, मतलब Brahmos जैसे मिसाइल है, और चाइनीज नेवी के द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले एंटीशिप मिसाइलों को काउंटर करने का क्षमता मतलब बराक जैसे मिसाइल है, जबकि चाइना के पास भारत के Brahmos मिसाइलों को काउंटर करने के लिए ऐसा मिसाइल नहीं है जो इन मिसाइलों को हवा में रोक सके। दोस्तों, Brahmos मिसाइलों को देखा जाए तो इसे दुनिया के सबसे सोफिस्टिकेटेड और सबसे एडवांस क्रूज मिसाइल के रूप में देखा जाता है। Brahmos missile इंडिया और रशिया के द्वारा ज्वाइंटली बनाया गया है और दोस्तों ये एक supersonic antiship land attack cruise missile है, मतलब ये जमीनी टारगेटों को भी निशाना बना सकता है और समुद्री टारगेटों को भी निशाना बना सकता है। दोस्तों, यहाँ पे आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि Brahmos मिसाइलों को मल्टी प्लेटफॉर्म से इस्तेमाल किया जा सकता है, मतलब ये समुद्री जहाज से भी दागा जा सकता है, एयरक्राफ्ट से भी दागा जा सकता है और लैंड बेस्ड टैक्टिकल लॉन्चरों से भी दागा जा सकता है। इन मिसाइलों के सबमरीन लॉन्च वेरिएंट भी है, लेकिन अब तक ऐसे वेरिएंटों को इंडिया में एक्टिव नहीं किया गया है। वहीं पे दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इस मिसाइल के जवाब में भी चाइना के पास ऐसा कोई भी मिसाइल नहीं है जो इस तरीके से कारगर हो और इस तरीके से दुश्मन को नुकसान पहुंचा सके। दोस्तों, Brahmos missile के सबसे खास बात है इसका रफ्तार और इसका स्टेल्थ प्रोफाइल होना। दोस्तों, ये जो मिसाइल है ये काफी स्टेल्थी मिसाइल के रूप में देखा जाता है, जिस कारण एक तरफ जहां पे इन मिसाइलों को डिटेक्ट करना मुश्किल है तो वहीं पे ये जो मिसाइल है ये उड़ान भरने के बाद सी स्क्रीमिंग मतलब समुद्र के सतह से लग के दुश्मन के टारगेट तक पहुंचता है। जबकि दोस्तों अगर इन मिसाइलों को दुश्मन के राडार के द्वारा देख भी लिया जाता है तब भी अगर मिसाइल के रफ्तार को देखा जाए जो कि मार्क 2.9 के आसपास है, उस कारण इस तरीके के मिसाइल को मार गिरा पाना नामुमकिन है। दुनिया के मॉडर्न एयर डिफेंस सिस्टमों के पास भी Brahmos मिसाइलों को मार गिराने का क्षमता नहीं है और ऐसे में अगर चाइना अपने एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल करके और वो भी चाइना के नन्हे मुन्ने साढ़े चार फुटिया पायलटों का इस्तेमाल करके पी एल फिफ्टीन जैसे कॉपी किया हुआ एयर टू एयर मिसाइलों के इस्तेमाल से Brahmos को मार गिराने का सपना देख रहा है तो दोस्तों ये केवल मात्र एक सपना ही होगा। हालांकि दोस्तों अगर Brahmos मिसाइलों के थ्रेट को देखा जाए तो चाइना इसीलिए भी इसे लेकर डरता है क्योंकि ये जो मिसाइल है ये केवल मात्र बड़े आकार के जहाजों को तबाह नहीं कर सकता है, बल्कि एक ही बार में एयरक्राफ्ट कैरियर को भी डुबा सकता है। Brahmos missile अपने लक्ष्य के अंत में पहुंच के सीधा ऊपर की तरफ जाकर स्टीप डाइव मतलब 90 डिग्री एंगल में ऊपर से नीचे की तरफ आ सकता है, जिससे कि एक एयरक्राफ्ट कैरियर के संपूर्ण डेक को भेद के नीचे जाके एक्सप्लोड हो सके। और दोस्तों इससे एक ही बार में एक एयरक्राफ्ट कैरियर को तबाह किया जा सकता है, जिस कारण Brahmos missile के ऐसे वेरिएंटों को कैरियर किलर भी कहा जाता है। जबकि दूसरी तरफ दोस्तों Brahmos missile को अगर देखा जाए तो इसके जो रफ्तार है इतना अधिक है कि अपने काइनेटिक एनर्जी का इस्तेमाल करके ही जहाज के मजबूत तरीन आर्मर को भेद सकता है, मतलब मजबूत तरीन बाहरी कवच को भेद के अंदर जाके एक्सप्लोड हो सकता है। अब दोस्तों चाइना के एयरक्राफ्ट कैरियर के पायलटों के द्वारा Brahmos को काउंटर करने के लिए अभ्यास तो किया जा रहा है, लेकिन सवाल यह बना हुआ है कि क्या चाइना के अलावा कोई भी ऐसे देश के एयरक्राफ्टों के पास इस तरीके का कैपेबिलिटी है कि वो Brahmos missile के पीछा करके उसे मार गिरा सके। तो दोस्तों अगर फाइटर एयरक्राफ्टों के द्वारा Brahmos मिसाइलों को टैकल करना है तो सबसे पहले Brahmos missile को डिटेक्ट करना पड़ेगा।
एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले रडार के द्वारा एक एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल के साइज के ऑब्जेक्ट को लंबे दूरी से डिटेक्ट कर पाना फिलहाल के समय में तो लगभग नामुमकिन है। और वहीं पे एक ऐसा मिसाइल जो समुद्र के सतह से लग के उड़ान भर रहा हो और काफी अधिक स्टेल्थ हो, ये तो एक तरीके से नामुमकिन ही होगा। जबकि दोस्तों अगर मिसाइल काफी करीब हो तो शायद एयरक्राफ्टों के रडारों के द्वारा इसे डिटेक्ट किया जा सके, लेकिन अगर मिसाइल करीब में होता है तो इसे डिटेक्ट करने पे कोई फायदा ही नहीं होगा, क्योंकि एयरक्राफ्ट के मैन्यूवर से पहले ही ये जो मिसाइल है ये अपने लक्ष्य को भेज चुका होगा। वहीं पे दूसरी तरफ अगर देखा जाए कि जहाज के रडार के द्वारा अगर मिसाइल को डिटेक्ट करके एयरक्राफ्ट तक जानकारी पहुंचाया जाता है, तब भी एयरक्राफ्टों के लिए ऐसे मिसाइलों का पीछा करना लगभग नामुमकिन होगा, क्योंकि ये जो मिसाइल है ये लॉन्च होने के कुछ ही मिनटों के अंदर टारगेट तक पहुंचने में सक्षम है। और दोस्तों इतने कम समय के अंदर मिसाइल को डिटेक्ट करना और उसके बाद ये इन्फॉर्मेशन एयरक्राफ्ट तक पहुंचना पहुंचाना और एयरक्राफ्ट तब कौन से पोजीशन में होगा, कौन से डायरेक्शन में होगा ये भी नहीं पता, और उस दरमियान एयरक्राफ्ट को घूम के मिसाइल तक जाके और उसके बाद मिसाइल को अपने मैन्यूवरेबिलिटी के साथ लॉक करना और एयर टू एयर मिसाइलों को उसके बाद लॉन्च करना लगभग नामुमकिन है। और दोस्तों ये सभी कार्रवाई के दरमियान Brahmos जैसे सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल अपने लक्ष्य को भेद भी चुका होगा और लक्ष्य तबाह भी हो चुका होगा। जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो Brahmos जैसे हाई स्पीड में ट्रैवल करने वाले मिसाइल का पीछा करना भी ऐसे फाइटर एयरक्राफ्टों के लिए लगभग नामुमकिन होगा, और उसके बाद ऐसे ऑब्जेक्ट को लॉक करना और लॉक करके एयर टू एयर मिसाइल को दागना ये भी लगभग नामुमकिन है। हालांकि दोस्तों अगर एयर टू एयर मिसाइल को दागा जाता है तब भी एयर टू एयर मिसाइलों के लिए brahmos सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को मार गिरा पाना इम्पॉसिबल होगा, क्योंकि अगर ये पॉसिबल होता तो अब तक ऐसे मिसाइलों के बेस पे एयर डिफेंस सिस्टमों को बना लिया गया होता। पर दोस्तों वहीं पे चाइना के ये परेशानी भारत और भी बढ़ाने जा रहा है, क्योंकि Brahmos मिसाइलों के एक ऐसे वेरिएंट को भी भारत तैयार करने जा रहा है जो और अधिक रेंज में काम कर सकेगा, जिसे Brahmos ER या फिर कहे तो एक्सटेंडेड रेंज Brahmos के रूप में बताया जा रहा है। और आपके जानकारी के लिए बता दूं कि फिलहाल Brahmos मिसाइलों का रेंज जहां पे 290 किलोमीटर और रफ्तार जहां पे मार्क 2.9 है, तो वहीं पे ये एक्सटेंडेड रेंज Brahmos missile करीबन 800 किलोमीटर के रेंज में काम कर सकेगा और इसका रफ्तार करीब करीब मार्क 4.5 के आसपास होगा। मतलब करंट Brahmos missile जहां पे साढ़े तीन हजार किलोमीटर पर आवर के रफ्तार में उड़ान भरता है और 290 किलोमीटर के डिस्टेंस को कवर करने के लिए केवल मात्र साढ़े चार मिनट से थोड़ा अधिक समय लेता है, तो वहीं पे एक्सटेंडेड रेंज वेरिएंट के Brahmos missile साढ़े पांच हजार किलोमीटर पर आवर के अधिक रफ्तार में उड़ान भर सकेगा और अपने 800 किलोमीटर के जर्नी केवल मात्र साढ़े आठ मिनट में कंप्लीट कर सकेगा। मतलब ये आने वाले समय में चाइना के लिए और बड़ा थ्रेट बनेगा और जो चाइना इंडो पैसिफिक में एयरक्राफ्ट कैरियरों को लेके डोमिनेंस बनाने का सपना देख रहा है और इंडियन ओशन में घुसपैठ करने का इरादा बना रहा है, वो इरादा भी चाइना का ध्वस्त करेगा। तो दोस्तों ये था आज का video. अगर आपको video अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा video देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।